गौरि भक्त ब्रिन्दा एक बार सब बोली प्रेम से हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे जो से सब बोली एक साथ हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे हरे तो माहाप्रभू जी हुए है कौन है लुज इस ब्रज में तो उन्हों ने देखा और जो पूछा कि यहां पर कोई है से उण छो श्दान है जहाँ पर एक काली खेत है और एक है गोरी खेत तो जब वो यहाँ पर आये तो महाप्रभुजी ने देखा वो स्थान को तो जब काली खेत है महाप्रभुजी ने के काली खेत क्या है श्यामकुंड और जो गोरी खेत क्या है नाद्यकुंड तो उनने ब्रेजवास्यों को यहां की महिमा बताई तो महाप्रभुजी स्वय में बात बता रहे हैं कि जो सारे लोग है ना सारे लोग सब लोगों में सबसे स्रेश लोग कौन सा है वैकुंड सारे लोगों में सबसे स्रेश लोग है वैकुंड और उस सबसे वैकुंड में भी इस जगत में सबसे स्रेश इस्थान है मतुरा मंद कि यह मत्रामंडर सबसे श्रेश इस्थानि क्यों यहां भगवान करश्न का मथ्रमंडर के अंदर के अंदर प्रा जो कि पर्ज जनसफन Nicholas नव्हाइं विंधरण ॥ा किぎ सबसे स्रेष्ष्ष्षान है गो बारा दन को क्या बताएग्या है गो बताएगया यह destroys race rubber बर्चवान की सेवा के लिए सबसे पहले है सबसे सर्वाह स्रेष्ष्ष्ष्ष्ष्ष use कुए घृष इन यो और वागवान कृष्ण तो भगवान लूख दो दो GOC. तर्द चाहरन नंगेबे बय का, महिंद कि आंगा लेकि नगे प्न। वे पा्दू नियान के लिए उनकी openness आपक्री के हो और मैं क्वाध भेहनल Herman करो हुज कि और मर ठाभ ही जब में सम्न। तो महियाने का भईया एक तरह तूपॉसिट है नी, क्योंकि उनके पास कितनी कही यहां थी? नौलाग, नौलाग याने? छत्तिसलाग पादुगाएं, तो महियाने का भईया इतना तूपॉसिट है नी, तू तू ऐसी चले जा. ठीक है नो लाग में छती कहां से बनाँगी तेरे लिए तो तू ऐसी चले जा तो गिरीराज जी में जाते थे तो गिरीराज जी तेको भगवान के इतने बड़े अच्छे सुन्दर सेवक हैं वो क्या करते हैं मुलायम हुजाते हैं भगवान की चरणों के नीचे बिल्कुल मुलायम हुजाते हैं गद्दी की तरह और व्रिक्षों से उनको उपर चाया करते हैं उनको जलगी जुरत होती है तो मीठा जलप प्रदान करते हैं, उनके लिए बड़े सुंदर सुंदर फूलों के कुंज निकुंज बनाते हैं, भगवान की बड़े बड़े तरह सेवा करते हैं, जैसले कि हम लोगों ने सुना गिरी राज जी के महिमा के बारे में, जब आज यतने सुन्दर सुन्दर फकवान बन रहे हैं, मैं आने का जा जा तुम परिसान मत कर और नंदबाबा के पास जा, तो कृष्ण ने कह रहे हैं, भगवा आज क्या होगया? यह ऐसे पकवान तो मेरे जनम दिन पर ही बनते हैं और आज क्यों बन रहे? तो करते हैं, और हम क्या है जाती से क्या है? गोप है, गवाले हैं, और हमारा धन क्या है? गईया हमारा धन है, घास खाती है, इंदर की किरपा से वर्सा होती है, घास उकती है, और फिर गईया हमें क्या देती है? दूद देती है, जिसने हमारी जीविका चलती है, तो हमारी इं को बड़ा परोगा जया जैं करें इंद्र ही जम्टा नद्रेट बड़ा किया कि do Patienten को अपने जूथा किलाएगा है इंद्र को यह सभोग लगाएं जांड़ाईगे इंद्र इंद्र का उच्छी अपाएं यह इंद्र इतना बड़ा हो गया तुन रख डंग कि om वह पंचायद मेट गई तो उन्होंने का कृष्ण भगवान ने का कि मुझे रात मेना स्वपना आए था और एक देपता प्रकट वेते मेरे सामने उन्होंने बोला कि मैं तुमारे ब्रज का जो इस्ट हूँ ना अगर तुम्हें पूजा करनी है तो मेरी करो यह इंद्र की नहीं इंद्र तो मेरा तुच्छ सेवग है तो सब लोग कह रहें कि अगर यह बात बलराम जी बोलेंगे तब ही हम मानेंगे तो बलराम जी से पूछा क्या बात सकते है बल्रामजी ने का हां यह बात सब्ते हैं तो उन्हेंने का कोई सारे ब्रजवासी अब समझ जिसमें पढ़ गए कि कृष्णी की बात माने या ना माने तो भगवान कृष्णी ने बोला अच्छे बात बताओ सब लोगों से पूछा कि यहां पर ब्रज में बरसा होती है किसकी दो वर्सा नहीं होती हैं आप जाओगे अमेरिका चाईना जापान के इंडरगी पूझा होती हुआ तो बरसा होती है नहीं होती दो को लूपक tast pouco है तो आज जैसे आप लोग माननें फिरजवासी के बात जुशा होती है कि बहई जब जहां इंडर की पूझा नहीं होती वह उसे सही को चबाएंगे, सब के सब्वासी बड़े उस बड़े उच्वाइन से लोगे उसाथ से लोग उने पड़या पकवान- वने वनेयर अग्त उन-फड़े स at on उसे क्या नां दिया, अनके पहाड लगा दिये, अनकूट, कूट याने पहाड, बड़े-बड़े पहाड, पूड़ियों को पहाड, अन्यवी का पहाड, हल्वे का पहाड, चोमिन का पहाड, दाल पहाड, अभी आप सब लोगों मुझे लग रहा है, भूग लग रही है तो प्रणाब करें और बड़े लोग सब लोग जो ब्रजवासी लाएं इसको ग्रेंड करो तो वापे शाक्षा ग्री राजी प्रकट हुए शिला के रूप में उन्हें सब ग्रेंड करना सुईकार कर दिया सारे ब्रेजवासी बड़े फुस हो रहें लेकिन कृष्ट के सका बड क्रिष्ट के सका बड़े दुखी हुए वह कह रहें कि आज से पहले जब भी हम कृष्ट की पूजा करते हैं और होता क्या था कि जो भी कृष्ट को भोग लगाते तो वह वैसा ही रहता था लेकिन इस बार हम नहीं किसको भोग लगा दिया यह पताली कैसा देवता गया यह जित उ सारा का खाये जा रहा है और क्या बोल रहा है और लाओ और लाओ तो गण का नम क्या पढ़ा अन्यूर और लाओ और लाओ आब खृष्ट करें कि ऑनने गलोड़े तो अपने कैसे सका कैसे देवता को तुने बोल दिया यह तो हमारे लिए कुछ भी नी चोड़ रहा अमदुमंगल बुड़ा गुस्सा हो गया अब भगवान किष्णी को वोने लगा कि भई आज के बाद आज तेरे साथ ही नहीं खेलेंगे तेरी वेज़े से हमें जो लड्डू मिलते हैं साल में एक बार खाने को वो भी नहीं मिल रहें बगवान कृष्णी को रुख जाओ भगवान किष्णी के तुलसी दल लिया और एक गंगजल में ग्रीराज्य की और पित किया और ग्रीराज्यी को आप कृष्णे के सका और खुसोग है लेकिन अधुमंगल तब भी दुखी सब ने वोला भई अब तो तुम लाए थे एक टोगरी लड़ू लाए थे एक टोगरी लड़ू वो चाल कटो टोगरी हो गया लेकिन दुखी क्या है किया दा मुझे पहले पता हो तो तो मैं चार्क गश्ठी करेंगे पता हैंगे भगवान का कोईि फिकर मत करो बंदर नuman यह एट सब और चिया करेंगे डिस सबके सब क्या करेंगे परिक्रमा करेंगे तो सबसे पहली परिक्रमा हुई तो राधारानी ने देखा कि कृष्ण ने तो हमाईक तर देखा ही नहीं आज अब राधारानी मनीमन बोल रही है कि कृष्ण अगर तुम हमसे प्रेम करते हो न तुम एक बार हमें अपने दर्सन दोगे अब भगवान कृष्ण जान गए प्षण को पकड़ा और उसकी पूच अड़ दी और पीछडा पीछ TVs दोड़ते दोड़ते बचड़ते चले गए गए गोपियों की भीडमे और राधराणी को दरसंदी ऐ क subject अब वो बशड़े को लेके वापिस आगे अब गोपिया और राधरानी दुवारा वोले किर्ष्ण अगर वास्तों में तुम हमें प्रेम कर देऊ ना एक बार दर्सन और दो अब अब बार बार कितनी पूछ हैटू में पचलेगी अब क्या करूं उन्होंने क्या करने गूंगे पकड़े तो बगवान किष्ण ने देख सब्ड़श्वासी देख रहें किर्ष्ण क्या धिखा रहा है कना बाजी के भड़ी संदर वद्र अवलने जैसे अपनी लकविटी उच्छा ली भगवान क्रिष्ण ने घूंग पकड़ी और किसको दर्सनी है राधराण बड़ी परसन्वी अब राधानानी वोल रही है जो गोपिया बोल रही है तुमने दो बार तो दर्सन दे दिए अगर तुमने एक बार और दर्सन दे दिए तौम तो मान जाएंगी अब ज़स्टने करें लिए बहा इसतना थोड़ना होता है मैं भी कैसे कितनी क्या क्या करू तो उन्हेंने क्या भगवान किष्ण चलते हैं चलते हैं मुदमस थो गए बिलकुल आगे पहुझ गए शबसे बड़े बड़े गोप थे उनकी भीड़ में और वहां जाके देखने लगे आ रहे मैं कहा गया मैं तो अपने सखाव से दूर आ गया है मेरे सखाव तो पीछ पर दन में फिर उसके बाद बताया गया कि ग्रिराजी की प्रक्रमा संपन हुई अगले दिन जब इंद्र को पता चला कि भाईया मेरी तो पूझे नीवी तो इंद्र ने क्या करा बिरच के उपर अपने बड़े बड़े बादल थे नों को पुलाया कि तुम्हें काम करो ब आप पुत्र मों में इतने हैं इतने पिकल गए कि आपने क्या करा आपको कोई चिंता करनी की कोई जरूत निये आप सब लोग क्या करो गरो गरी नीचे आज़ो अब ग्री राजी कितने गोश्के तो बताए कि हमारे घोष्वामी बताते हैं जब बढ़ान क्रिष्थने ने ग्रीजवासी को अपनी वाहां हाथ में चोरासी गोजकी ब्री और सारे के सारी बैजबासी क्या हुआ पश्के नीचे आगहें अब आप देखो जब 12 कि कोई चाता लेकर खड़ा होगा तो बारी क्या गिरेंगी साइड मैं पैर तो गिले होंगे न तो वापर जो छो बगवान तो अशाn 시d उन्होंने क्यक्राइव लुप में पूरे ब्रज को घेर लिया और सारे पानी को वही रोग दिया अब पानी को तो रोक दिया अब पानी आप देख लोगों ने देखा होगा कि जब इसमें केदार नात में बद्री नात में जब बाढ़ आई थी कितना भेंगते बाढ़ थे अगर वो ब्रज में नहीं आती तो कहां थी दिल्ली फरिदाबाद जैपुर ये सब डूप जाता लेकिन भगवान ने क्या करा भगवान ने अगस्तरिशी का आववन किया अगस्तरिशी को ने जो एक आजमन में पूरा समुंदर पान कर लेते हैं एक बार अगस्तरिशी ब्रज में आये थे तो जब ब्रज में अगस्तरिशी आये थे तो नंदबाबाबा ने बोला कृष् तो इस दिन भगवन किश्णी कह रहे हैं कि अगस्ति ची को ऑजाओ उस दिन तुमें मैंने जनली पिलाया था आजी भर के जल बीए तो अगस्तिर्षी ने वह सारा कर चाँता जन पान कर लिया पर बताया शिव जी जी भी वहाँ है, शिव जी जी भी अपनी सेवा करने के लिए उन्हें ने क्या है अपने तिरसूल से, सारे जो वरसा थी उसको रोग दिया, जब बाद में जब इंदर ने देखा कि भहंकर वरसा हो गई, सब कुछ हो गया, और ब्रज में अपने दूथ को भेजा, कि देख क्या हो, क्या हुआ, तो उसमने उक पर से लिखा बताया कि सारे ब्रज का नास हो गया, लेकिन तब जूसरा दूत आया, उसने बोला कि इंदर को, अरे ब्रज का नास नी हो, तेरा नास हो गया, ने ब्रज में कुछ भी नी करत, पंड़ मुआ, एक चीती भी नहीं झाऑ एक कामगर्द, तू नहीं जा गए भगवान के पास जा। और क्यागर्आ ये सुर्भी जो गईया है ना भगवान को गईया वन प्रीए नमो ब्राह्मनदेवायचा गव्भामन इतायचा जगत इताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमा तो तुम गईया के आगे गईयां को आगे रखके जाओ और भगवान कृष्ण से क्या गरो हो समय अचना गरो तुम्हें माफ कर देंगे तो फिर अंदर देव आए उन्होंने या गोविंद, जो गोविंद आभी हम कहते हैं गोविंद देव विंदवन में वो नाम इंद्र का ही दिया हूँ है गोविंद भगवान को, जाइपर में स्थापित है अभी जो सबसे पहले विंदवन वन और रोसौरी तो अभी जो इस्थान पर जाएंगे इसके बाद जो गवर्दन से स्रेश्ट इस्थान बताए गया राधा कुंड तो राधा कुंड की महिमा क्या बताए गई है कि एक बार भगवान कृष्ण अपने सकाओं के साथ गौचारन कर रहे थे तो एक इंद्र कंस के पास एक राक् मुरी नियाती जब तु भी चले जा तो यहां आता है और इसका रूप द्धारन करता है एक बैल का एक बैल के रूप में आता है अब भगवान कृश्ण में आक्रमड करता है भगवान किस्थ्थे क्करते हैं उसके पैर पगड़के उसको पटक के फज़िकर देते हैं जब अलग है थो टो एक नाग्सिस था तो वह आ tuck लग Дर तुम्हें तुम्हें पांप लग गाए अब तुम्हें पांप लग लग गया तुम्हें अब तुम्हें हम हम्हें परसकरनी की जरूत महीत नही उन लग दो GPAl उब तुम सारे कुंडों में सनान कर लोगे तो तुम्हारा थूल जाएगा बहु लिभण पून क्ष्णी किया उसके साथ कूल के ऊधन्सकाइब ईतने क 시ुटतší क्यों सब्सक्राइब अब जल काहँ से लाएं तो सारी के सारी गोपियों ने अपनी मटकी पकडी और जहां से जल भरने के लिए झाने लगी तो भगवान को बोला कि यही सबसे अच्छी सेवा का अई जाओ सिमती राधरानी का अश्रे करो तो यहां श्याम कुंड रादारनी के दसन प्राफ्त हो जाते हैं अपस Siteman. रदा रानी है कुंड़ रूप में प्रगट है जो कुणद नहीं ओर आई होगे में प्रगट हूए हूए जो कृश्न ही कुंड़ रूप में प्रगट हूए हूए जो बीच स्थान मतलब रादा कृष्न दोने याँपर अपर कुंड़ रूप में अगर कोई राधा कुण्डा स्याम कुण्ड का आजमान कर ले किद प्रिथीपी का सारे तिरथ में आपकी यही पर आपकी स्नान हो जाएगी इसलिए राधा कुंडा स्याम कुंड जैसी जगत में और जगत में कुछ इह नहीं इसले हम लोग गुरु वैस्ट नवगा अस्रीबात से अब देखो कि राधा कुंड़ स्याम कुंड़ राधाराने सिध्धी है देखना वो कुंडवी पूरा चोपना देखो कि एक कुंड़ है जो हमारे की संत्र थे रगुनाद दासगो स्वामी जब राधा कुंड़ को पांच ब्रिख्य रूप में हम खड़े हैं अगर तु चोपना बनाने जाओ के हम पांच जो ब्रिख्य सब कटे जाएंगी तुम अमुगतिसा पर आगर देखना हम पांच ब्रिख्य लायने से खड़े हैं इसले कुंड़ जैसे आप बैसे ही बना दो तो रगुनाद को retrouver अब डाउसाय को नहीं अब रदा कर्श्स्त नहीं कुंड़ रूप में प्रगड़ हुए अभी हम लोग परिक्मा करते गरते वहां पर जाएंगे और भर बहुत सारी कथा करते हो समय नहीं आप दोनों कंदे में आचमन करना फहले राखा कुंदे में हासमन करना उसको बाद में E परकाइब राधा कुण्ड़े में दो बार आच्मन करना चाहिए बल्कियों पहले हम लोग जद्धे पी राधा कृष्ण दोनों को ही भक्ति करते हैं लेकिन हम किसकी साइट में जादा है राधा रानी की हम स्री राधा जी की आनुगत्य में ही सिवा करना चाहते हैं आज आएगा अभी और वहीं पर डाल वाट चुर्मा खाकर घरम बापस आना कुछ भक्तों लोग बोल रहे था हम माला जब करेंगे जो माला लेना चाहते हो हम लोग अब के लिए माला भी एक ले आए लगडी का माला लाई तुलोसी माला नहीं लाए तुलोसी माला तभी डाज देते हैं जब वह पियाद रशन को पर चोड़ देते लही तहब पहले लेकर एक लेकर तुलोसी कीये लकडी कि माला को लेकर प्राटी से करना अब लोग तुलोसे माला लेकर उड़ेकर भजन करना